Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है NWDA राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी में, ये फ्रेंड्स आपके वेरियस पोस्ट के लिए जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जानकारी फ्रेंड्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Jobrasta डॉट कॉम पर, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो इसकी डिटेल्स हैं, जिसमें आपके important dates, application fees, age limit, आपका वैकेंसी डिटेल, सैलरी, आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस, सिलेक्शन प्रोसेस, साथ में फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आपको फ्रेंड्स आना है और आपको डिटेल्स को चेक करना है, एप्लीकेशन फ़ीस को चेक करना है, एज लिमिट को चेक करना है, और आप अगर एप्लीकेबल है जिस भी पोस्ट के लिए, उस पोस्ट के लिए आप उसकी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया को चेक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको देखिए रजिस्टर टैब पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। यहाँ पर आपको सेलेक्ट पोस्ट पर क्लिक करना है। आप जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पर देखिए आवेदन करना चाहते हैं आप उसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद एप्लीकेंट फुल नेम आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देना है आपका पूरा नाम, तो आप पूरा नाम यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद है आपका DOB section means date of birth section, तो आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करना है। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर लास्ट डेट पर आ जाएगा। इसके बाद है आपकी मेल आईडी, तो आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है और साथ में आपको आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देना है आपका फादर नेम, तो आप अपना फादर नेम एंटर करेंगे, आपका मदर नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है और आपका ट्वेल्व डिजिट का आधार कार्ड नंबर आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद है कैटेगरी, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन मतलब E W S, S C या जनरल, आप इनमें से जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी फीस देखिए आपको शो करेगी। आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं तो भी आपको फीस यहाँ शो करेगी, एस सी कैंडिडेट हैं तो फीस आपको अलग शो करती है। जेंडर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पी एच कैंडिडेट अगर आप हैं फोर्टी परसेंट या अबाउट आप यस कर सकते हैं और आपकी सब कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी होगी जो भी पोस्ट पोस्ट के लिए आपकी सूटेबल रहती है। नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। यस करते हैं तो आपको एक्सपीरियंस शो करना होगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉई है इंक्लूडिंग डिपार्टमेंटल कैंडिडेट तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। डिपार्टमेंट का नाम, कब से कब तक आपकी ड्यूटी रही है, या फिर आप स्टिल वर्किंग है तो आप इसे टिक कर सकते हैं।
नहीं है तो आप नो कर देंगे। इसके अलावा आपको फ्रेंड्स किसी भी यूनिवर्सिटी या स्कूल से डेबिट किया गया है, मतलब आपको बाहर किया गया है, आपको मना किया गया है एग्जाम वगैरह देने से, आप ये से नो कर सकते हैं। आपके खिलाफ कोई भी केस पेंडिंग है या नहीं है, कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप देना चाहते हैं। इसके अलावा है आपका करंट एड्रेस। तो फ्रेंड्स आपका पूरा एड्रेस जो भी है वो आप यहाँ मेंशन जो है मेंशन कर देंगे। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सिटी मेंशन करनी है, आपका फ्रेंड्स स्टेट कौन सा है स्टेट सेलेक्ट करना है और आपका पिन कोड आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये आपका करंट एड्रेस है और नीचे है आपका परमानेंट एड्रेस। अगर आपका करंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद है सिटी फॉर एग्जाम। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको आपका जो एग्जाम सिटी है वो आपको चूज़ करना है। तो आपको जो देखिए सेंटर की लिस्ट मिल जाती है जिसमें अहमदाबाद, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई और पटना ये आपके सेंटर्स रहेंगे। तो आपको सिटी फॉर एग्जाम सेलेक्ट करना है जिसमें आपको तीन सिटीज़ के ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप यहाँ पर लेना चाहें वो सेंटर आप यहाँ से ले सकते हैं। सेंटर चूज करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको मिलता है recent passport size colour photograph और यहाँ पर मिलता है सिग्नेचर। तो सैंपल फोटोग्राफ और सैंपल सिग्नेचर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। आपको जैसे फोटोग्राफ और सिग्नेचर दिए गए हैं जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करने हैं। साइज 100 केबी से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। आपको ब्राउज पर क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको ये अपलोड कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड मिलता है, ये कैप्चा कोड आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स आपसे कहा गया है please verify all your details. तो आप यहाँ पर जो सबमिट वाला ऑप्शन है यहाँ पर सबमिट करने से पहले एक बार फ्रेंड्स डिटेल्स को चेक कर लें, क्योंकि एक बार आप इसे सबमिट कर देते हैं तो आप यहाँ पर इसे एडिट नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप यहाँ पर उसे सही कर लें, अगर कोई भी गलती नहीं है तो आप सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपका ओपन हो जाएगा, जो कि फ्रेंड्स आपको आपका एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए टेंथ आपको सबसे पहले देना है आपके बोर्ड का नाम, तो आपका जो भी बोर्ड का नाम है वो आपको देना है। आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है तो आप यहाँ से ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपका रोल नंबर क्या है वो आपको देना होगा। इसके बाद आपका परसेंटेज कितना है वो आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। टेन प्लस टू में भी आपको सेम आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम देना है, आपका फ्रेंड्स ईयर ऑफ पासिंग देना है, आपका फ्रेंड्स जो रोल नंबर है वो आप यहाँ एंटर करेंगे और आपकी जो परसेंटेज है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद देखिए उस पोस्ट के लिए जो भी अदर क्वालिफिकेशन आपकी रहेगी वो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, वो आपको देना ज़रूरी होगा। टाइपिंग स्पीड आपसे मांगी गई है तो आप यहाँ पर यस करेंगे। कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर जानकारी कर दे सकते हैं, नहीं है तो आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस देना चाहते हैं तो आप अपने डिपार्टमेंट का नाम, कब से कब तक आपने यहाँ पर काम किया, अगर आप स्टिल वर्किंग हैं तो आप स्टिल वर्किंग पर क्लिक कर सकते हैं। तो ये आपका एक्सपीरियंस सेक्शन रहेगा जो कि मैंडेटरी नहीं है।
अगर आप यहाँ पर एप्लीकेबल है, मतलब अगर उस पोस्ट के लिए मैंडेटरी नहीं है कोई भी एक्सपीरियंस, तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं और उसके बाद डाटा को सेव एंड नेक्स्ट आप कर सकते हैं। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए जो आपका प्रीव्यू सेक्शन है ये ओपन हो जाता है। प्रीव्यू सेक्शन में फ्रेंड्स आपको दोबारा से चेक करना है, कोई भी जानकारी अगर आपको लगती है आप उसमें एडिट या मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मॉडिफाई का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और आपके एप्लीकेशन फॉर्म को आप मॉडिफाई या एडिट कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए अगर आपको यहाँ पर लगता है कोई भी गलती आपने यहाँ पर ये फिल नहीं की है, ये सारी जानकारी आपकी सही है, तो आपको प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन मिलता है। तो आप फ्रेंड्स प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे पेमेंट कंफर्म करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको ऑप्शन मिलेगा पे ऑनलाइन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। जब आपका पेमेंट यहाँ पर जो डैशबोर्ड है ये ओपन होता है तो आपको पेज को रिफ्रेश नहीं करना। अब यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन मिलते हैं, जैसे क्रेडिट कार्ड का, तो अपने कार्ड के डिटेल्स को आप फिल करके पेमेंट कर सकते हैं। आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिलता है तो आपके पास कोई भी मास्टर कार्ड या रुपे कार्ड या वीज़ा कार्ड है, मास्टर कार्ड है, तो आप यहाँ पर कार्ड डिटेल्स को फिल करके मेक पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग यूज़र है तो आप किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। या फ्रेंड्स आप पेमेंट जो है आप पेटीएम के वॉलेट के माध्यम से भी कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हैं। अब कोशिश कीजिएगा आप तीन option credit card, debit card या नेट बैंकिंग आप चूज करें पेमेंट करने के लिए, इनसे कर सकते हैं, पर पेमेंट अटकने के चांसेस आपके ज़्यादा हो जाते हैं। तो आप यहाँ पर credit card, debit card, net banking कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें अपने पेमेंट को वेरीफाई करने के लिए। तो फ्रेंड्स पेमेंट आपका जब वेरीफाई हो जाता है, फाइनल स्टेप आपको मिलता है देखिए, जिसमें आप लॉगिन कर सकते हैं, जिसमें आपकी जो मेल आईडी है और आपका जो पासवर्ड है, मतलब जो आपका डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, वो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर डालना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको लॉगिन सेक्शन पर क्लिक करना है। लॉगिन सेक्शन पर क्लिक करने के बाद आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की national water development agency NWDA का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.